इसके इतार अगर दूसरी तरफ बात विरोध की करें तो जारखंड में इसको लेकर विरोध हो रहा है UCC की तैयारी मध्य प्रदेश में भी है MP में भी इसे लाने की बात कई जा रही है तो तमिलाडू में इसको लेकर विरोध हो रहा है साफ मनाई की जा रही है कि हम इसको मन्जूर नहीं देते, मन्जूरी नहीं देते, स्विकार नहीं करते हैं। बात करें दुनिया की, तो वो कौन सी कंट्री, वो कौन सी देश हैं। सुदान की बात करें, यह वो सारी कंट्री, वो जगे जहां पर एक देश, एक कानून अपनाया जाता है। यह वो अलग अलग कंट्री की तस्वीरे आप देख रहे हैं। जहां पर यूसिसी अपनाई जाती है। और यूसिसी फॉलो की जाती है। तो यह वो आपको तस्वीरे दिखा रहे थे अलग अलग जगों की, जहां पर यूनिया, माफ कीजे, यूनिफर्म सिविल कोड को लेकर बाते अपनाई जाती हैं। और इसी के हिसाब से कानून है। हमने आपको यूसिसी के बारे में जानकारी दी, अब आगे बढ़ते हुए भारत के उदेपुर के बारे में आपको बता देते हैं कि राजस्थान में क्या कुछ हालात पैदा हो गए हैं, जो हिंसा की खबरे सामने आई थी, उसके बाद क् किया जा रहा है और मौजूदा स्थिती क्या है, देखिए। यह पुछे के बारे में अपडेट नहीं मिल रहा है, परशाशन की तरफ से, मेडिकल परशाशन की तरफ से, मेडिकल अपडेट जारी किये जा रहे हैं, ओदेपूर में जिन्दगी की जंग और परिवार परेशान हैं, सबसे पहले कुछ तस्वीरे आपको दिखाते हैं, और तस्वीरों की जरी आपको बताते हैं, कि वहाँ पर क्या कुछ हालात हैं, तनाव पैदा हुआ है, यह अस्पताल के बाहर, वो अस्पताल जहां पर व और इसकी बस एक ही मांगे कि आप मेरे बच्चे से मुझे मुझे मुलाकात करवा दीजिये, मिला दीजिये, दरसल हॉस्पिटल और स्टाफ की तरफ से कहा जा रहा है, क्योंकि चाकू के घाउ है, तो इंफेक्शन पहलने की आशंका है, तो आप नहीं मुलाकात कर सकते, व आप देख रहे हैं कि विरोद हो रहा है और वो परिशान है, रो रही है, कह रही है कि मेरे बच्चे से मुझे मिलवा दो, आप बोल रहे हो कि हालत स्थिर है, अगर स्थिर है तो मिलवाने में क्या दिक्कत है, आप बताई दो ना कि हालत क्या है, उनकी तरफ से एक कहा जा अब पॉइंटर्स के जरी आपको बताते हैं कि आखिर वहां पर हुआ क्या था, क्यों ये विरोध की खबरित सामने आ रही है, क्यों एक मा रो रही है, बताते हैं, उदेपुर में दो छात्रों के बीश दरसर चाकू बाजी हुई, और ये छात्र जाद बड़े नहीं है, 10th 11 क्लास के बताए जा रहे हैं, 10th क्लास का ये छात्र जिनके बीश में लड़ाई हो जाती है, घायल छात्र का इलाच चल रहा है, क्योंकि इतना गंभिरूप से घायल हो जाता है चाकू बाजी के बाद कि इसे हॉस्पिटल में एड्मिट करना पड़ता है, पीडित परिवार परिवार ने आज प्रदर्शन भी किया, जिसकी आप तस्वीरे देख रहे थे, उन्होंने नारेबाजी की, नाराजी जताई और विरोध जताया और उन्होंने कहा कि आप तीन दिन से कह रहे हैं कि मेरे बच्चे की हालत स्थिर है, लेकिन आप उससे मिलने नहीं दे रहे ह हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे बच्चे की हालत क्या है, वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर्स का कहना है कि उसे इंफेक्शन हो सकता है, उसके घाव लगा है और अगर किसी को मिलने दिया जाता है, तो उसकी जान के लिए खत्रा है, प्रदर्शन किया गया, बच्चे की जानक जानकारी आपको दें, इंटरनेट सेवा बिलकुल बंद है, और स्कूल और कॉलेजिस भी बंद कर दिये गए है, सोचल मीडिया के जरिये अववा ना फैल सके, लोगों तक हमक जानकारी ना फैलाई जा सके, इसलिए इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है, परिवार वालो को पुलिस ने मौके पर पहुच कर समझाया है, और बताया है कि जल्द ही आपको मिलने दिया जाएगा, ग्रांग जीरो पर लगतार रेपबलिक भारत की टीम मौजूद है, क्या कुछ मौके पर हाला आद, देखे रेपोर्ट जिस लड़के के उपर हमला हुआ था, उसके तबियत जो है, स्तती को लेकर लोग लगातार जो है, वो परिशान है, और तालिस घंटे से किसी भी तरह से रिकवर की खबर ना होने की वेज़े से यहाँ पर अब उदैपूर के बाहर, हॉस्पिटल में आप देख सकते हैं कि इस तरह से लोग जो है, वो हंगामा कर रहे हैं, पुलिस प्रशासन से आप लोगों की बाद चित्ती तीन दिन हो गए, किलियर नी बता नहीं नहीं कि भई, स्टी लेटर में डाल रखा है, और तीन दिन हो गए, उसको, तीन दिन हो गए, मर गए, अब यह देवार है, अब जिस के नारे लगा रहा है, दुसरी तरह प्रशासनिक टीम जुमा की परपाची थी, S.P. Udaypur, योगिश गोयल का क्या कहना है, सुनिए कुछ लोगों के बीच में यह कंफ्यूजन्स थे कि साब हमें बच्चे की स्थिति के बारे में अपडेट नहीं मिल रहा है उन्हें इस बारे में जो भी मेडिकल प्रशाशन है उनसे जानकारी लेकर के उन्हें अवगत कराया गया है पच्चा स्टेबल है और लगातार उसका इलाज चल रहा है और उन्हें जो भी कंफ्यूजन है संदर में उनको अवगत कराया गया कि सीनिर अधिकारियों के और मेडिकल प्रशाशन के नंबर उनके मौजीच लोगों को और उनके परीजनों को प्लत कराये गया है कि किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन हो और किसी भी तरह की उनको वस्तुसिती जाननी हो तो वो सम्मधित व्यक्ति जे संपर्क कर सकते हैं इसी बात कंफ्यूजन को ले करके ये लोग कुछ लोग यहां पर उत्सुक्ता वर्ष मुकरजी चौक में एकत्र हुए थे समझाईश करके उनको अभी होस्पिटल भेजा गया है तो समझाईश देकर हालात को काबू करने की कोशश की गई है वहीं दूसरी और हालातों पर निगरानी डॉक्टर्स भी बनाए हुए बच्चे की क्या हालत है गायल शात्र की तबित स्थर बताई जा रही है नॉमल बताई जा रही है स्टेबल बताई जा रही है डॉक्टर्स की स्पेशल टीम इलाज में चुटी हुई है बताई जा जा रहा है जैपूर से स्पेशल टीम बुलाई गई थी शरीर में संक्रमन नाफैले इसलिए ध्यान दिया जा रहा है और बच्चे से infection नाफैलने की वज़े से मिलने नए दिया जा रहा है बच्चे का medical bulletin किया जा रहा है हर थोड़ी देर में चेक बन रहा है बच्छे के परिवार को डॉक्टर का नम्मर दिया गया है बात कर सकते हैं परिवार डॉक्टर से बात कर सकता है ये भी कहा जा रहा है अमर्दीब भी मौके पर मौझूद है क्या कुछ उनोरे जायजा लिया देखे जरा उदैपुर के महाराना भूपाल सिंग अस्पताल के बहार